NEP 1stsem Bcom के छात्रों के लिए गपशप निबंध रखा गया है, जिसे लिखे हैं नामवरसिंह। इसका सार मैं अभी समझाने वाली हूँ। लेखक परिचय। नामवरसिंह का जन्म बनारस के एक गांव जीयनपुर में हुआ था। नामवरसिंह शीर्षस्थ शोधकार, समालोचक, निबंधकार तथा मूर्धन्य सांस्कृतिक ऐतिहासिक उपन्यास लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी के प्रिय शिष्य रहे। नामवरसिंह महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय hindi विश्वविद्यालय के कुलाधिपति होने से पहले राजा राम मोहन राय पुस्तकालय प्रतिष्ठान के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। पाठ का सार। गपशप निबंध की शुरुआत गोष्ठी की निरर्थकता तथा लोगों की व्यर्थ की बातों से हुए अनुभव से होती है। लेखक नामवरसिंह जी को लगता है कि आज का दिन व्यर्थ ही बातों में निकल गया, लेकिन कुछ देर बाद जब वे ठंडे दिमाग से सोचने लगे तो उन्हें एहसास हुआ कि बेकार बातों से ही असली चरित्र का पता चलता है। गोष्ठी में लेखक कुछ लोगों से मिलते हैं, उनके बेकार की बातों को पाठकों के सामने प्रस्तुत किए हैं। लेखक नामवरसिंह अपने मित्रों का नाम बताना उचित न समझते हुए उन लोगों का नाम व, प और म कहकर संबोधित करते हैं। लेखक व के बारे में कहते हैं कि वे गप्पे हाँकने में माहिर था। वह बातें ऐसा करता जैसे सबका वही नायक हो। वह हमेशा सबको प्रेम की कहानियाँ, रोमांस की घटनाओं का बयान करता था। लेखक प के बारे में ऐसा कहते हैं कि वह अपने आप को दुनिया का खास व्यक्ति समझता था। प हमेशा कहता था कि वह तो सभी व्यक्तियों से चिरपरिचित है, जैसे बड़े डॉक्टर, पुलिस के अधिकारी तथा मंत्रीगण। लेखक म जैसे व्यक्ति के बारे में भी जिक्र करते हैं जो हर समय अपने अध्यापकी जीवन के बारे में ही कहते थे। वे पूरी दुनिया को अपनी पाठशाला समझते थे और जिनसे भी उनकी मुलाकात होती वे उन्हें अपने विद्यार्थी समझकर उपदेश दिया करते थे। पहले तो लेखक यहाँ पर समझते हैं कि उन लोगों से मिलकर उनका दिन बर्बाद हो गया, वो व्यर्थ में समय गवा बैठे। लेकिन बाद में उन्हें एहसास हुआ कि उन लोगों से मिलकर जब वो बेकार की बातें किए तभी उनके गुणों का परिचय मिला, तो उनका दिन व्यर्थ में न गुजरते हुए सार्थक ही गया, ऐसे वो खुद सोचने लगे। पत्र लिखते समय भी कार्यालयी पत्र पूरी औपचारिकता से भरे होते हैं, लेकिन यूँ ही लिखा गया पत्र भावनाओं से भरा होता है।
और सच्चा होता है। लेखक का कहना है कि आदमी जब बेकार की बातें करता है तभी उसका सच्चा रूप सामने आता है। नियमित और विवेकपूर्ण बातों से तो व्यक्ति का बनावटी रूप ही ऊपर दिखाई देता है। अच्छे से भाषण करने वाला व्यक्ति बाहर से एक अलग सा ही चेहरा सबके सामने दिखाता है, लेकिन वह तो अंदर से कुछ और ही रहता है। लेखक नामवर सिंह कहते हैं कि पाठ्यक्रम की पुस्तकों को देखकर किसी विद्यार्थी का वास्तविक रूप नहीं जाना जा सकता। उसका भीतरी रूप तो उन पुस्तकों के संग्रह से मालूम होता है कि जिन्हें पाठ्यक्रम की दृष्टि से बेकार कहा जाता है। लेखक दो प्रेमियों की बातों को भी निरर्थक कहते हैं, क्योंकि वे जब कभी भी बात करते हैं तो भाषा हृदय से निकली हुई होती है। सोच समझ कर जो बात करता है उसे लेखक ने बुद्धि की भाषा कहा है। लेखक कहते हैं कि व्यक्ति की बेकार खींची हुई रेखाओं से उसकी तत्कालीन मनस्थिति कैसी है यह पता लगा सकते हैं, क्योंकि जब आदमी उदास या उसका दिमाग खाली हो तभी बेकार की रेखाओं को खींचता है। लेखक कहते हैं कि विद्यार्थी जीवन में आदमी के रूप में बहुत कुछ एक से लगते हैं। विद्यार्थियों का स्वभाव पढ़ाई के बंधे घंटों में लगभग एक सा होता है, परंतु इसके बाद वे समय को जिस बेकारी और बेहिसाबी से बिताते हैं वह उन्हें एक दूसरे से अलग कर देता है। किसी समाज की स्थिति का पहचान धनवानों से नहीं बल्कि बेकार घूमने वाले आदमी से प्रकट होता है। इसलिए बेकार के समय को भी समृद्ध बनाने का प्रयास करते रहना चाहिए। यह था गपशप निबंध का सार।